हे गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Oppo A18। इसके मैं सारे हिडन फीचर्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इस फ़ोन के अंदर आपको क्या-क्या हिडन फीचर्स जो है देखने को मिल जाते हैं। तो मोबाइल की सबसे पहले हम आ चुके हैं होम, होम स्क्रीन के ऊपर। अब इसके अंदर आपको सबसे यहाँ पे आपको नीचे की ओर सारे ऑप्शंस जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं, wallpaper, icon, widgets, layout, translation and more. अब वॉलपेपर के अंदर जाते हैं तो आपको अलग-अलग तरह के यहाँ से वॉलपेपर जो है देखने को मिल जाते हैं। अगर आप मोर करेंगे तो आप ऑनलाइन भी जो है वॉलपेपर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिल जाता है आइकॉन। आइकॉन के अंदर आपको अलग-अलग जो आइकॉन साइज़ है, आइकॉन यहाँ से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। आइकॉन साइज़ है, आइकॉन नेम से है, जो भी है आप यहाँ से जो है इसकी साइज़ जो है यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिल जाता है विडगेट्स। विडगेट्स के अंदर क्या होता है कि सारे एप्लीकेशन जो है आप इसका जो शॉर्ट्स बना के आप डायरेक्ट बाहर स्क्रीन के ऊपर रख सकते हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट फीचर्स आपको मिल जाता है लेआउट। लेआउट के अंदर आपको अलग-अलग तरह के लेआउट ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको छः तरह के लेआउट्स जो है अलग देखने को मिल जाते हैं। आप कौन सा लेआउट पसंद करते हैं वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिलता है ट्रांसलेशन। इसके अंदर अलग-अलग तरह के ट्रांसलेशन इफेक्ट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जैसे कि क्यूब है और फ्लिप कार्ड, ये इसी तरह से यहाँ पे ये भी आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद आपको मिलता है मोर सेटिंग। मोर सेटिंग के अंदर सबसे ऊपर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, होम स्क्रीन मोड। इसके अंदर आपको दो तरह के मोड देखने को मिलते हैं, एक standard mode and drawer mode. Standard mode में क्या होता है कि सारे एप्लीकेशन जो है आपकी डिस्प्ले के ऊपर शो होने लगेंगे, और ड्रॉवर मोड में क्या होगा कि सारे एप्लीकेशन जो है आपको ड्रॉवर या आपको ड्रॉ कर ऐसे करने के ऊपर ही आपके शो होंगे। तो ये दो तरह के मोड जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद आपको मिलता है स्क्रीन लेआउट, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। उसके बाद आपको मिल जाता है pull down to gesture. Pull down gesture के अंदर आपको अलग अलग तरह के पुल डाउन गेस्चर जो है ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हो। कुछ इस तरह से ये फंक्शनिंग जो है वर्क करती है। उसके बाद आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक। इसके अंदर क्या होगा, डबल टैप करने पे आपका फ़ोन जो है स्क्रीन लॉक हो जाएगी। उसके बाद मिलता है sweep down on home screen. इसके अंदर क्या होता है, आपको अब ग्लोबल सर्च चाहिए या नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको नोटिफिकेशन ड्रॉवर को इनेबल करके रखना है। क्या होता है कि जब भी आपको शटर ऊपर की ओर करना पड़ता है हट, बट आप अगर नोटिफिकेशन ड्रॉवर करें तो आप नीचे से भी इसी इसकी जो है शटर को नीचे कर सकते हैं। उसके बाद जो मिल जाता है ऑप्शंस आपको नीचे मिलता है रेस टू वेक। ये क्या होता है कि जब भी आप फ़ोन को हाथ लगाएंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक आपके फ़ोन की लाइट जो है इनेबल हो जाएगी। उसके बाद मिलता है double tap wake on turn on screen. ये भी वही है, डबल टैप करने पे आपकी स्क्रीन जो है लाइट ऑन हो जाएगी। उसके बाद मिलता है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट्स।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो आप क्या चाहते हैं, मैगजीन्स चाहते हैं, गूगल असिस्टेंट चाहते हैं या नोन। तो आप ये नोन कर देता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए। उसके बाद मिलता है क्लॉक स्टाइल। इसके अंदर दो तरह का ऑप्शन है, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल। आप किस तरह का क्लॉक स्टाइल चाहते हैं, अगर आप वर्टिकल चाहते हैं तो वर्टिकल और होम अगर आप हॉरिजॉन्टल चाहते हैं तो हॉरिजॉन्टल। उसके बाद आपको मिलता है पॉकेट मिसटच प्रिवेंशन। ये क्या होता है कि जब भी गलती से आपका फ़ोन चालू ही आपके जेब में रख दे तो आपको ये ऑन करके रखना है। क्या होता है कि जब भी ये ऑन होगा तो आपका टच जो है ऑटोमेटिकली वर्क नहीं करेगा। उसके बाद मिलता है टास्क मैनेजर रैम। ये क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अभी आपको कोई भी रैम शो नहीं हो रही है। ओके, अब जब आप इसे इनेबल कर देंगे तो आपको यहाँ पे रैम का ऑप्शन जो है शो होने लग जाएगा। जैसे अभी मैंने इसे इनेबल कर दिया, अब देख सकते हो आप यहाँ पे आपको जो है एप्लीक रैम रोम जो है यहाँ पे शो होने लग गई। तो आप यह क्लियर करेंगे तो आपकी ये क्लियर हो जाएगी। ये सारी चीज़ जो है यहाँ पे फंक्शनिंग इस तरह से जो है करती है। उसके बाद मैं चले जाता हूँ कॉल्स। कॉल्स के अंदर आपको चले जाता है सेटिंग्स में। सेटिंग्स के अंदर आपको मिल जाता है यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। इस फ़ोन के अंदर जो है कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। तो ये फ़ोन के अंदर भी कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब उसके लिए आपको एक एडिशनल एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिससे आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। उसके लिए मैं एक पर्सनल वीडियो बनाकर आपके लिए शेयर कर दूंगा। उसके बाद मैं चले जाता हूँ फ़ोन की मेन सेटिंग के अंदर। मेन सेटिंग के अंदर सारी जो है कस्टमाइज सेटिंग से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब ऊपर की ओर ले चलता हूँ वॉलपेपर एंड स्टाइल्स। इसके अंदर आपको कलर्स जो है अलग अलग तरह के कलर्स जो है देखने को मिल जाएंगे। इसी तरह क्विक सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पे आपको अलग अलग तरह का विंडो जो है, विंडो इफेक्ट जो है अलग अलग तरह के यहाँ पे भी देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद उसके बाद डिस्प्ले साइज़। डिस्प्ले साइज़ जो है आप यहाँ पे लार्ज, स्टैंडर्ड एंड स्मॉल, ये तीन ऑप्शन है। तो आप यहाँ से आप तीनों को ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल के लिए मैंने लार्ज किया है क्योंकि आपको भी थोड़ा सा दिखने में क्लियरिटी ज़्यादा हो। उसके बाद मैं ले चलता हूँ digital wellbeing and parent control. इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर फ़ोन का पूरा डैशबोर्ड होता है। इसके अंदर क्या क्या एप्लीकेशन आपने यूज़ की है, कितनी बार फ़ोन को लॉक किया है, कितनी बार अनलॉक किया है, जो सारी डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे पता लग जाएगी। उसके बाद इसके अंदर एक और मोड आता है bed time mode and focus mode. Focus mode काफ़ी कमाल का होता है। जो भी एप्लीकेशन ज़्यादा आप यूज़ करते हो तो आपको आपको डिस्ट्रैक्ट मोड में डालना है। जैसे कि अभी मान लेते हैं कैमरा, इसके आपको टर्न ऑन कर देना। अब जब भी आप कैमरा ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का अलर्ट जो है आपके सामने शो होने लगेगा। Focus mode is on, camera other distracting apps are pushed right now. तो ये आपका काफ़ी कमाल का फीचर से आप इसे अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद मैं ले चलता हूँ स्पेशल फंक्शन में। स्पेशल फंक्शन के अंदर आपको मिलता है स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन, जो थ्री फिंगर से आपको जो स्क्रीन है जो साइड छोटी हो जाए, बट ये सेटिंग में वर्क नहीं करती है, कुछ एप्लीकेशन में वर्क करती है, वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद फ्लेक्सिबल विंडो की बात करते हैं तो आप ये देख सकते हो फ्लेक्सिबल विंडो इसे ऑन करना है तो ये अलग अलग तरह का फ्लोटिंग का जो है छोटी स्क्रीन करना, ये वो सारी चीज़ इसके अंदर देखने को मिलती है। स्मार्ट स्लाइड बार की बात करते हैं तो ये यहाँ से जो है इसे ऑन कर दे तो यहाँ से जो है स्मार्ट स्लाइड बार आ जाएगा बाहर। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिट करके आपके मन पसंदीदा एप्लीकेशन को ऊपर की ओर रख देना है, तो ये आप यहाँ से कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आपको मिलता है kid space and simple mode, जो आपको पता ही होगा। उसके बाद मिल जाता है गेस्चर एंड मोशन, इसकी बात कर लेते हैं। इसके अंदर में थ्री फिंगरप्रिंट स्क्रीनशॉट जो आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद मैं ऑलरेडी मैं इस इन चीज़ चीज़ के बारे में बता चुका हूँ, बट नीचे की ओर आपको दिखा देता हूँ। लिफ्ट टू एयर आंसर, ये क्या होगा, जब कान के पास फ़ोन को ले जाएंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक रिसीव हो जाएगा। उसके बाद नीचे मिलता है ऑटो स्विच the receiver, तो ये भी ऑटोमेटिक जब आप कान के पास में से फ़ोन हटाएंगे तो ये फ़ोन ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। इसी तरह फ्लिप म्यूट इनकमिंग कॉल, जब भी आप फ्लिप करोगे फ़ोन को तो आपका फ़ोन जो है म्यूट हो जाएगा। ये सारी सेटिंग्स जो है आपको यहाँ पे फ़ोन के अंदर जो है देखने को मिल जाती है। इसके बाद आपको मिल जाता है यहाँ पे सिस्टम, इसके अंदर अपन चले आते, उसके बाद हम चले आते हैं पावर बटन में। पावर बटन के अंदर आपको यहाँ पे वॉल्यूम मेनू, पावर मेनू को सिलेक्ट करके रखना है। इसके अंदर आपको मिल जाता है ओटीजी कनेक्शन, इसके अंदर आप keyboard, mouse and pen drive वगैरह के सारे जो है स्पेशल फंक्शन जो है यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिलता है गेस्चर एंड मोशन, तो ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। उसके बाद आपको चले जाना है सिस्टम नेविगेशन। सिस्टम नेविगेशन के अंदर दो तरह के नेविगेशन बार जो है आपको देखने को मिलते हैं, gesture navigation and button navigation. ये दो तरह के अलग अलग बार जो है, इसके अंदर क्या होता है कि पूरी स्क्रीन के ऊपर आपको कोई भी बटन शो नहीं करता। आप बैक बटन दोनों तरफ से आप बैक बटन जो है इजी कर सकते हो और नीचे की ओर से पुल डाउन करके आप होम स्क्रीन के ऊपर भी आ सकते हैं। तो ये जो है फीचर्स जो है काफ़ी कमाल के सारे लोग ये यूज़ करते हैं। तो गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे लाइक करें, कमेंट करें और नए होते हैं अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching.